1 end of a ripple tank 80 cm across मुमारे पास एक ripple tank है जिसकी length डेबन जो कितनी है 80 cm में बिचानी जाया रही है अब 5Ards vibrator produce waves whose wavelength is 40 mm तो महरे पास यहां पर एक vibrator है जो ऐसे vibrate करता है बार बार पानी के लिधा पानी के अंदर waves कादा होती है तो उसकी frequency कितनी है 5Ards है साथ जो वेव प्रदा कार रहा है उनकी यानि की लैम्डा जो है वो 40 मिली मीटर है find the time find the time the wave need to cross the tank तो हमने वो time find करना है जिसमें यह वारी wave cross कर जाए इस tank को यहां से cross करते करते हैं यहां तक पहुन जाए तो हमने वो time calculate करना है तो हमें weight of the ripple tank दी गई है यह 80 cm है इसको मीटर में change कर लेंगे length क्योंकि मीटर उसको unit है तो 80 by 100 करेंगे तो 0.8 मिटर हमारे पास आ जेगा frequency f गया वो 5 words है और wave length हमें given है 40 mm तो मिली मीटर से मीटर में जाने के लिए 1000 से ट्वाइट करेंगे क्योंकि एक मीटर में 1000 मिली मीटर होते हैं तो 40 by 1000 करेंगे तो यह 0.04 मीटर बादेगा अब हम प्रहले को भी calculate कर लेते है ठीक है find the time the wave need to cross the tank तो उसको वहाँ से गुजरने में जितना time लगे गा उसके लिए हमें 20 equal to f lambda हम यह formula use करेंगे ठीक है तो f की value के हमें given है 5 hertz और lambda की value के हमें given है एक है 0.04 इन दोरों को multiply करेंगे तो v की value हमारे पास 0.2 मीटर पर सेक्ट हा लिए अब हमें v का का नहीं किया हमने v calculate हम भी इस लिए calculate कर ले ताके हम वो time निकाल सके जितनी देर में वो wave यहां से पैदा होके यहां तक कौन जाती है क्यूंकि हमको पता है velocity is equal to distance by time होती है तो अब हम यहां पे क्या कहते है time मालूम करना है distance ही हमें पता है इसकी length पता है और सा तो time यहां से यहां तक लगेगा इसको small t लिखेंगे मैंने इसको capital t लिख दिया यह time period नहीं है बनकि यह आपके पास small t होगा आप यह time calculate कर रहे है उसका तो यह small t है ठीक है sorry मैं mouse किस मदद से लिखरू किस वज़े से खोड़ा लिखने में सफाई नहीं आएगी तो t is equal to d by v ठीक है डिस्टंस divided by velocity अगर आप करेंगे तो आप उस time आजएगा ठीक है तो v is equal to d by t होता है तो आप इस फार्मूले को जग आप चेंज करेंगे तो t लिखर चला जाएगा v अधर आजएगा तो t is equal to d by v हो जाएगा तो यहां से आप आप इसमें value स्वोट कर तो t is equal to d की जग आजएगा 0.08 और v की जग आजएगा 0.2 ठीक है यह small t है इसको मैं change कर देता हूं ठीक है यह आप समये small t है ठीक है time की value time period नहीं हमारा तो इसको अब आगी जब हम calculator की मदद से solve करेंगे तो t की value जा हमारे पास जो time लगेगा उसको यहां से गुदरते हैं उदर तक पहुंचने में ठीक है यह हमारे पास आ जाजाएगा जी फोर सेकंड इसको लगेंगे जो wave यहां से पैदा होगी उसको यहां से यहां तक पहुंचने में ठीक है चार सेकंड लग जाएगे इसके बाद अगला numerical देखते हैं